कार बेचने पर फास्टिक का क्या करें? हलो वाइस, वेलकम बैक तो यूर ओन चैनल अल अबाउट फास्टिक तो आज हम बात करेंगे कि कार बेचने पर फास्टिक का क्या करना चाहिए और अगर आपने अपनी कार को बेच दिया है तो उस पर लगे फास्टेक का क्या होगा अगर आपने अपनी वाहन को बेचा है या टांसफर किया है तो आपको फास्टेक को तुरंट डियक्टिवेट कर देना चाहिए अगर आपने ऐसा नहीं किया है तो toll payment की कट होती उसी अकाउν्ट से होती रहेगी यानि आपके अकाउंट से पैसा कटता रहेगा दरसल टोल पेमिंट उसी source अकाउंट से कटेगा जिससे फास्टेक अकाउंट लिंक है इतना ही नहीं जब तक आपका Fastiq अकाउंट लिंक रहेगा तो आपके कार के नई मालिक खोबी कार के लिए नया Fastiq नहीं मिल पाएगा क्योंकि एक बाहन से केवल एक एक एक्टिव Fastiq को ही लिंक किया जा सकता है तो बात करते हैं कि Fastiq को किस तरीके से बंद किया जा सकता है आप अपने Fastiq प्रोवाइडर के कस्टमर केर से संपक करें और Fastiq लिंक अकाउंट को बंद या डियक्टिवेट करने की रिक्वेस्ट सब्मिट करें Fastiq अकाउंट बंद करने के लिए सबसे पहले आप कस्टमर केर की सर्विस पर कॉल करें या फिर आप NHI की साइट पर जाके हैल्पमें नंबर 1033 पर भी कॉल कर सकते हैं अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है Fastiq को लेकर तो आप सीधे नंबर पर डाइल कर सकते हैं जो की है 1033 पर इस नंबर को केवल Fastiq के लिंक मुबाइल नंबर से ही डाइल करें इसके लाव आप जिस भी बैंक का Fastiq यूज करते हैं उसकी अप्लिकेशन में जाके वहाँ पर अपने पॉर्टल को लॉगिन करें और वहाँ जाने के बाद जितने भी स्टेप्स हैं आपके Fastiq को डियक्टिवेट करने के लिए उसको फॉलो करें और वहाँ पर आपका Fastiq डियक्टिवेट हो जाएगा Fastiq को लेकर अगर आप किसी भी टाइप का प्रावल्म फेस कर रहे हैं तो बिल्कुल आप हमसे पूर्श सकते हैं हमें कॉमेंट कर सकते हैं हमारी मेल आइडी मेंचन है आप हमें मेल भी कर सकते हैं Thank you